वो एनिमे जिसका सभी को इंतज़ार था वो फाइनली आ गया है। पर क्या ये एनिमे सच में इतना अच्छा होगा? इस एनिमे की हाइप बहुत ज़्यादा है। Kaiju No 8, इसकी मांगा ऑलरेडी 4 मिलियन कॉपीज सेल कर चुकी है। ये Anime Attack on titans से भी अच्छा हो सकता है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। इसके फर्स्ट एपिसोड के शुरुआत में ही कुछ ऐसा होता है जो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। एक मॉन्स्टर टोक्यो सिटी पर अटैक कर देता है। इस मॉन्स्टर को ये लोग काइजू कहते हैं। अगर मॉन्स्टर्स है तो मॉन्स्टर्स को मारने वाले भी होंगे, तो कुछ डिविजन्स होते हैं जो इन मॉन्स्टर्स को मारते हैं। तब एंट्री होती है कुछ हेलीकॉप्टर्स की जो इस काइजू को मारने के लिए आते हैं। सोल्जर्स लैंड कर रहे हैं काइजू से लड़ने के लिए। तब एंट्री करती है एक लड़की जिसके पास बहुत अमेजिंग आर्मर होता है, जो एक रॉकेट लॉन्चर के साथ कूदती है हेलीकॉप्टर से। इस एनिमे का एक्शन सीन बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। फिर वो लड़की उस रॉकेट लॉन्चर से मार देती है काइजू को, उसके पेट में जाता है वो रॉकेट लॉन्चर का शॉट एंड वो ब्लास्ट कर देता है। इस सीन का जो एनिमेशन है वो बहुत ही क्रेजी है। इसके बाद इंट्रोड्यूस होता है मेन कैरेक्टर काइजू का, जिसका नाम होता है काफका हिबिनो। यहाँ पे एक टीम दिखाई गई है जो मॉन्स्टर के जो डेड रुइंस होती है उसको क्लीन करती है। काफका उसी टीम का पार्ट होता है। जिस डिवीजन ने काइजू को हराया होता है, लोग उन्हें बहुत ज़्यादा चीयर करते हैं एंड उनको सेलिब्रिटी जैसा ट्रीट किया जाता है। ये सारी चीज़ें काफका भी देखता है। उसके बाद ये शॉट दिखाया जाता है जो देखने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। जिसने भी ये डिज़ाइन किया गया है बहुत ही अमेजिंग एंड ब्यूटीफुल डिज़ाइन किया गया है, जहाँ पे मॉन्स्टर के आजू बाजू कुछ चीज़ें लगाई गई है एंड उस मॉन्स्टर का क्लीनिंग चल रहा है। काफका अपना काम खत्म करके घर जाता है, तब वो रियलाइज करता है कि लाइफ में कुछ तो मिसिंग है यार। काफका बहुत ज़्यादा ही लोनली फील करने लगता है। काफका सोचता है क्या मैं यही काम लाइफ में करना चाहता था, क्या यही मेरा पर्पस है। तब वो टीवी ऑन करता है एंड वो देखता है कि कोल्ड हार्टेड लड़की जिसने इस काइजू को हराया है वो उसकी फ्रेंड ही होती है, जिसका नाम होता है मीना। उसकी बैक स्टोरी दिखाई जाती है जहाँ पे काफका एंड मीना यही डिस्कस करते हैं कि वो बड़े होकर साथ में काइजू को हराएंगे, लेकिन प्रेजेंट में वो दोनों में कोई कांटेक्ट नहीं रहता। शायद ऐसा इसीलिए भी है क्योंकि काफका एक इजी काम चूज करता है एंड लाइफ में कुछ बड़ा करने को अवॉइड करता है। तब एक और कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम होता है इचिकावा। ये एक स्टूडेंट होता है जो पार्ट टाइम काम करने के लिए आया है। इचिकावा को काफका पसंद नहीं आता क्योंकि इचिकावा को भी सोल्जर बनना होता है एंड जब उसे पता चलता है कि काफका को भी डिफेंस फोर्स में जाना होता है बट वो नहीं जाता क्योंकि वो इजी लाइफ चूज करता है, इचिकावा बहुत गुस्सा हो जाता है एंड काफका को वो पसंद नहीं करता। जब काफका एंड इचिकावा काम कर रहे होते हैं तब उन पर एक काइजू अटैक कर देता है। काफका इचिकावा को बचाने के लिए भागता है एंड उसे बचा लेता है।
काफका इचिकावा को कहता है कि तुम यहाँ से भाग जाओ क्योंकि तुम्हें डिफेंस फोर्स में जाना है। एंड काफका इचिकावा को फिर से बचाता है। इचिकावा तो भाग जाता है लेकिन काफका के पीछे वो काइजू पड़ता है। काफका कैसे तो बच के उस काइजू से भाग जाता है लेकिन काइजू उस पर अटैक कर देता है। काइजू काफका को खत्म करने ही वाला होता है। काफका की लाइफ एंड होने ही वाली होती है, तब इचिकावा आकर उसे बचा लेता है। इचिकावा जोर से एक हथौड़े से मारता है काइजू के सिर पर। तब फिर से एंट्री होती है डिवीजन थ्री की, जिसमें मीना आती है एंड वो कुछ सेकंड्स में ही काफका को बचाती है एंड उस काइजू को खत्म कर देती है। ये सीन बहुत ही अमेजिंग था। जो एक्शन इसमें दिखाया गया है वो देख के तो मैं पागल हो गया। इस एनिमे को देखने के लिए बहुत मजा आने वाला है। नेक्स्ट सीन में ये दिखाया जाता है कि काफका एंड इचिकावा दोनों हॉस्पिटल में होते हैं। उसके बाद जो चीज होने वाली है वो आपके होश उड़ा देगी। एक मॉन्स्टर आता है हॉस्पिटल में जिसे काफका देख के डर जाता है। वो मॉन्स्टर कहता है I found you. तब वो मॉन्स्टर काफका के मुंह में घुस जाता है एंड काफका को पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म कर देता है। काफका एक हाइब्रिड बन जाता है काइजू एंड ह्यूमन बीइंग का। इसके आगे की स्टोरी बहुत ही क्रेजी होने वाली है। इस एनिमे को देखकर मुझे लग रहा है वो बात तो है। क्या आप लोग एक्साइटेड हो इसके सेकेंड एपिसोड के लिए? तो मुझे सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.